Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Bahujan Samaj party की सुप्रीमो Mayawati Akhilesh Yadav के उस बयान पर भड़क गई हैं, जिसमें समाजवादी पार्टी अध्यक्ष ने कहा था कि वे भी चाहते थे कि Mayawati PM बने। Mayawati ने Akhilesh यादव के बयान पर जवाब देते हुए कहा कि जो कई कई पार्टियों से गठबंधन करके भी अपना CM बनने का सपना पूरा नहीं कर सके, वे दूसरे को PM बनाने का सपना कैसे पूरा कर सकते हैं। Mayawati ने कहा कि समाजवादी पार्टी मुखिया यूपी में मुस्लिम और यादव समाज का पूरा वोट लेकर और कई कई पार्टियों से गठबंधन करके भी जब अपना CM बनने का सपना पूरा नहीं कर सके तो फिर वो दूसरे को PM बनाने का सपना कैसे पूरा कर सकते हैं। समाजवादी पार्टी का CM बनने का सपना कभी पूरा नहीं होगा, Mayawati ने ये बात कही है। Mayawati ने कहा है कि इसके साथ ही जो लोग लोकसभा आम चुनाव में बीएसपी से गठबंधन करते हुए खुद पांच सीटें ही जीत सके तो वो फिर बीएसपी की मुखिया को कैसे PM बना पाएंगे। अंततः इनको ऐसे बचकाने बयान देना बंद करना चाहिए। उन्होंने कहा कि मैं आगे CM और PM बनूं या ना बनूं, लेकिन मैं अपने कमजोर और उपेक्षित वर्गों के हित में देश का राष्ट्रपति कतई भी नहीं बन सकती हूं। अब यूपी में समाजवादी पार्टी का CM बनने का सपना कभी भी पूरा नहीं हो सकता है। दो दिन पहले हुई विवाद की शुरुआत। Mayawati और Akhilesh के बीच इस पूरे विवाद की शुरुआत दो दिन पहले हुई। Akhilesh यादव ने एक कार्यक्रम में कहा था कि बीजेपी ने बसपा का वोट तो हासिल कर लिया, क्या अब बीजेपी Mayawati को राष्ट्रपति बनाएगी? Akhilesh के इस बयान पर Mayawati ने पलटवार करते हुए कहा कि वे यूपी का CM या देश के प्रधानमंत्री बनने का सपना देख सकती हैं, लेकिन राष्ट्रपति बनने का नहीं। Mayawati ने कहा कि समाजवादी पार्टी यूपी में बीजेपी की जीत के लिए जिम्मेदार है। सपा मुझे राष्ट्रपति बनाने का सपना देख रही है ताकि यूपी CM पद के रास्ते से मैं हट जाऊं। Akhilesh ने दिया था जवाब। जब Akhilesh यादव ने इस बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि मैं खुश हूं, मैं भी यही चाहता है। पिछले चुनाव में इसी को लेकर गठबंधन किया गया था। अगर गठबंधन जारी रहता तो बसपा और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुयायी देख सकते थे कि कौन प्रधानमंत्री बनता। बता दें कि Akhilesh यादव गुरुवार को इफ्तार पार्टी में शामिल होने पहुंचे थे। तब उनसे बुलडोजर की कार्रवाई को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने आरोप लगाया कि बीजेपी जाति और धर्म देखकर कार्रवाई करती है। उन्होंने कहा कि अगर वे भाजपा के लोगों का घर गिराते तो वो मुआवजा देंगे। गोरखपुर में 700 मीटर के दायरे में बनी दुकान और ढांचों को तोड़ा गया और बाद में मुआवजा दिया गया। मैंने सुना है कि मुआवजा सौ डेढ़ सौ करोड़ रुपए नहीं था, बल्कि 200 करोड़ रुपए था। खैर, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। धन्यवाद।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.